देखिए Chapter 3 वर्ग और वर्गमूल का यह पार्ट टू वीडियो है। पार्ट वन वीडियो में कॉन्सेप्ट को हम पढ़ाए हैं और इसमें भी कॉन्सेप्ट को ही पढ़ाएंगे, ठीक है। तो जो बचा हुआ कॉन्सेप्ट है उसको इस वीडियो में हम कवर करेंगे। देखिए यहाँ पे हम लिखे हैं कि एक अंक की संख्या का वर्ग में अंकों की संख्या एक या दो होती है। क्या कहता है इसको समझिए। जैसे देखिए एक अंक की संख्या, एक अंक की संख्या एक से लेकर के नौ तक होती है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। तो देखिए पहले हम एक का वर्ग करते हैं, तो एक का वर्ग करेंगे कितना होगा, एक होगा। फिर नौ का वर्ग करते हैं तो नौ गुना नौ, नौ नौवा इक्यासी। तो देखिए एक अंक की संख्या है, एक क्या है, एक अंक की संख्या है, नौ भी एक अंक की संख्या है। तो जब हम ये दोनों का वर्ग किए तो एक का वर्ग एक आया और नौ का वर्ग आया इक्यासी। तो इसमें देखिए इसमें अंकों की संख्या एक है, लेकिन इसमें देखिए अंकों की संख्या दो है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखे हैं कि एक अंक की संख्या का वर्ग में अंकों की संख्या एक हो सकती है या फिर दो हो सकती है, ठीक है। तीन नहीं होगी क्योंकि सबसे छोटी देखिए अंक में क्या है, एक है, और सबसे बड़ी नौ अंक है, ठीक है। जीरो भी अंक ही है, ठीक है। तो जीरो का वर्ग करेंगे तो देखिए जीरो गुना जीरो कितना, जीरो होगा, तो इसमें भी अंकों की संख्या एक है। तो एक अंक की अगर संख्या है और उसका आप वर्ग निकाल रहे हैं तो उसमें अंकों की संख्या यानी कि जो वर्ग आएगा उसमें अंकों की संख्या एक हो सकती है या फिर दो हो सकती है, दो से ज़्यादा नहीं होगी, ठीक है। फिर अगला कॉन्सेप्ट देखिए, कहता है कि दो अंकों की संख्या का वर्ग में अंकों की संख्या कितनी होती है। सवाल आपसे पूछेगा, जब एक्सरसाइज आप बनाएंगे तो वहाँ पे ये सब सवाल आएंगे, ठीक है। इसीलिए कॉन्सेप्ट को हम यहाँ पे आपको पढ़ा रहे हैं। कहता है कि दो अंकों की संख्या का वर्ग में अंकों की संख्या कितनी होती है, तो तीन होती है या फिर चार होती है, ठीक है। तीन या चार, इससे चार से ज़्यादा नहीं होगी और तीन से कम नहीं होगी। देखिए यहाँ पे दो अंकों की संख्या, तो दो अंकों की संख्या कहाँ से शुरुआत होती है, दस से, ठीक है। नौ तक तो एक अंकों की संख्या थी, नौ के बाद हो गया दस, तो दस से शुरुआत हो जाता है दो अंकों की संख्या, कहाँ तक, तो निन्यानवे तक। निन्यानवे के बाद फिर सौ होता है जो कि तीन अंकों की संख्या है। तो हमें बात करना है दो अंकों की संख्या का वर्ग का। तो देखिए सबसे छोटी दो अंकों की संख्या दस है, तो इसका वर्ग करते हैं तो दस गुना दस कितना होगा, सौ। तो देखिए दो अंकों की संख्या का जब हम वर्ग किए तो इसमें अंकों की संख्या कितनी है, तो एक दो तीन है, ठीक है। दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या निन्यानवे है, तो निन्यानवे का भी वर्ग हम निकालते हैं। तो देखिए निन्यानवे गुना निन्यानवे कितना होगा, तो यहाँ पे गुना कर लेते हैं, निन्यानवे को निन्यानवे से नौ नौ इक्यासी, नौ नौ इक्यासी और आठ नवासी, फिर वही होगा एक नौ आठ, तो एक नौ एक दस, आठ नौ सत्रह एक अठारह, आठ एक नौ, अंठानवे जीरो एक। तो देखिए दो अंकों की संख्या का जब हम वर्ग निकाले तो इसमें देखिए अंकों की संख्या कितनी है, एक दो तीन चार गो है। तो कहीं तीन आ रहा है तो कहीं चार आ रहा है, यानी कि दो अंकों की संख्या का अगर हम वर्ग निकाल रहे हैं तो उसमें वर्ग में अंकों की संख्या तीन भी हो सकती है या फिर चार भी हो सकती है। ठीक है, तो वही यहाँ पे लिखे हैं कि दो अंकों की संख्या का वर्ग में अंकों की संख्या तीन या चार होती है। अगला कॉन्सेप्ट देखिए, तीन अंकों की संख्या का वर्ग में अंकों की संख्या पाँच या छः होती है। तीन अंकों की संख्या का मतलब हुआ कि सौ, सौ से कहाँ तक, नौ सौ निन्यानवे तक। तो जब आप इसका वर्ग निकालेंगे तो इसमें अंकों की संख्या तीन हो सकती, पाँच हो सकती है या फिर छः हो सकती है। ठीक है, जिस तरह से दोनों बनाए उसी तरह से इसको भी आप बना के देखिएगा। तो जब इसका वर्ग करेंगे इसका तो अंकों की संख्या पाँच या फिर छः हो सकती है। ठीक है, देखिए इस कॉन्सेप्ट को ध्यान से देखिए। यहाँ पे हम लिखे हैं कि किसी संख्या के अंकों की संख्या n हो तो उसके वर्ग के अंकों की संख्या टू एन या टू एन माइनस वन होगी। ठीक है, ये जो हम बताए हैं आपको इसी पे आधारित ये कॉन्सेप्ट है। आप डायरेक्ट इस कॉन्सेप्ट के माध्यम से भी किसी भी संख्या के वर्गों में अंकों की संख्या आप निकाल सकते हैं। देखिए हम कोई एक संख्या लेते हैं, जैसे हम संख्या ले लिए दस। अब ये संख्या है और इसमें जब इसका हम वर्ग करेंगे तो वर्ग में अंकों की संख्या कितनी होगी ये निकालना है। तो देखिए सबसे पहले n निकालेंगे। n क्या है, तो जो संख्या दी हुई है उसमें कितने टोटल अंक है उसको गिनिए। तो एक और एक दो अंक है, तो यहाँ लिखेंगे दो, यानी n का मान दो है। तो इस संख्या का वर्ग में अंकों की संख्या देखिए यहाँ लिखेंगे वर्ग में अंकों की संख्या कैसे निकलेगा, तो फार्मूला है टू एन, ये हो सकती है या टू एन माइनस वन हो सकती है। देखिए यहाँ पे कैसा आ रहा था, तीन भी हो सकता है या चार भी हो सकता है, पाँच भी हो सकता है, छः भी हो सकता है। उसी तरह से टू एन या टू एन माइनस वन ये फार्मूला है। तो देखिए दो गुना एन का मान दो है तो यहाँ लिखेंगे दो, दो दूनी का चार, या देखिए टू एन माइनस वन है यानी कि दो गुना दो माइनस वन, तो इसको सॉल्व करेंगे तो चार माइनस वन यानी कि तीन। तो संख्या दस है तो इसका वर्ग करिए कितना होता है, तो देखिए दस गुना दस, दस में दस से गुना किए तो सौ हुआ। तो इसमें कितना अंक है, तीन अंक है, तो देखिए तीन अंक है।
देखिए दो अंक की अगर संख्या रहेगा, जैसे निन्यानवे रहेगा, तो निन्यानवे का वर्ग करिएगा तो इसमें अंकों की संख्या हो जाएगा चार। देखिए अगर विश्वास नहीं तो उसको गुना करके देख लीजिए, नौ नौ इक्यासी, नौ नौ इक्यासी, आठ नवासी, फिर एक नौ आठ, एक नौ एक दस, आठ नौ सत्रह, एक अठारह, आठ एक नौ। तो देखिए निन्यानवे का वर्ग किए, ये भी दो अंकों की संख्या है, इसका वर्ग किए तो वर्ग में अंकों की संख्या देखिए कितना है, चार है। तो वही यहाँ पे ये फार्मूला काम करता है। छोटी संख्या है तो आप वर्ग करके अंकों की संख्या गिन सकते हैं, लेकिन अगर आपको दस अंक की संख्या दे दिया जाए तो उसको गुना करने में आपको बहुत टाइम लगेगा। तो उस कंडीशन में आप इस सूत्र का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि संख्या आपको दे दिया, ये संख्या आपको दे दिया, ठीक है, और कहेगा कि बताइए कि इस संख्या का वर्ग में अंकों की संख्या कितनी है। तो अगर आपको ये फार्मूला नहीं पता है तो फिर आप क्या करिएगा, इसको गुना करिएगा इस संख्या में इसी संख्या से, फिर गुणनफल उसका आएगा, फिर उसमें अंकों की संख्या गिनिएगा, तब आप जाकर आंसर लिखिएगा। तो उसमें आपको बहुत टाइम लगेगा, हो सकता है कि आप गुना सही से कर भी नहीं पाए क्योंकि संख्या बड़ी है। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं कि अंकों की संख्या निकालने के लिए वर्ग का, इसमें देखिए एन का मान हम निकालेंगे। एन क्या होता है, जो संख्या आपको दिया गया है उसमें टोटल कितने अंक हैं इसको गिना जाता है। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल आठ अंक है, यानी एन का मान आठ है। तो इस संख्या का वर्ग में अंकों की संख्या कितनी होगी, तो देखिए हम डायरेक्ट निकाल लेंगे सूत्र के माध्यम से। टू एन हो सकती है या टू एन माइनस वन हो सकती है। देखिए दो गुना एन का मान आठ है, दो अट्ठी सोलह, या दो गुना आठ माइनस वन यानी कि सोलह माइनस वन पंद्रह। यानी कि ये जो संख्या दिया हुआ है इसका जब हम वर्ग करेंगे तो उस वर्ग में अंकों की जो संख्या होगी या तो सोलह हो सकती है या तो पंद्रह हो सकती है, ठीक है। ऑप्शन में आपको ये दो ऑप्शन रहेंगे दिया हुआ, तो आप इसमें टिक मार दीजिएगा, ठीक है। तो अगर संख्या बड़ी है तो आप इस सूत्र का इस्तेमाल करके अंकों की संख्या निकाल लीजिएगा। अगर छोटी है, एक अंकों की, दो अंकों की या तीन अंकों की, तो आप डायरेक्ट भी यहाँ से निकाल सकते हैं। अब इस कॉन्सेप्ट को देखिए, यहाँ पे हम लिखे हैं कि किसी संख्या के इकाई स्थान का अंक एक या नौ होने पर उसकी वर्ग संख्या के इकाई स्थान का अंक एक होगा। ये क्या लिखे हैं इसको समझिए। जैसे मान लीजिए कि कोई संख्या एक है, ठीक है, अब एक है तो इसका वर्ग करिए, तो एक का वर्ग हम करेंगे तो कितना होगा, एक होगा। तो देखिए इस संख्या का इकाई स्थान पे कितना अंक है, एक है, और जब इसका वर्ग किए तो वर्ग कितना आया, एक आया, और इसका इकाई अंक भी एक है, ठीक है। अब एक संख्या हम लेते हैं ग्यारह, ठीक है, ग्यारह संख्या है और इसका इकाई अंक कितना है, एक है। देखिए ग्यारह संख्या में इकाई अंक इसको बोलते हैं और ये जो है ये दहाई अंक है, ठीक है। तो इकाई अंक एक है, इसका वर्ग करिए तो देखिए ग्यारह का वर्ग हम करेंगे तो होगा एक सौ इक्कीस, ठीक है। तो इसका वर्ग किए तो एक सौ इक्कीस हुआ और इसमें देखिए इकाई अंक कितना है, एक है। यानी कि कोई भी संख्या अगर हो और उसका अगर इकाई अंक एक है तो उसका वर्ग आप करिएगा तो वर्ग का इकाई अंक भी एक ही होता है। कहने का मतलब ये हुआ। एक और हम उदाहरण देते हैं, देखिए इक्कीस, इक्कीस एक संख्या है, इसमें इकाई अंक एक है और दहाई अंक दो है, तो हमको इकाई से मतलब है। इसमें इकाई एक है तो देखिए इसका हम वर्ग निकालते हैं तो इक्कीस का वर्ग कितना होता है, चार सौ इकतालीस होता है। तो जब इसका हम वर्ग किए तो वर्ग में भी इकाई अंक एक ही है, ठीक है। यानी कि वही यहाँ पे हम लिखे हैं कि किसी संख्या के इकाई स्थान का अंक अगर एक है तो उसकी वर्ग संख्या के इकाई स्थान का अंक भी एक ही होता है, ठीक है। फिर देखिए नौ लिखे हैं तो इसको भी समझाते हैं। जैसे मान लीजिए कि कोई संख्या नौ है, ठीक है, तो इसका इकाई अंक नौ है। अब इसका वर्ग निकालिए तो नौ का वर्ग होगा इक्यासी। ये इकाई अंक नौ है संख्या का, और जब इसको हम वर्ग किए तो इकाई कितना है, अंक एक है। फिर देखिए उन्नीस एक संख्या हम लेते हैं, ठीक है, उन्नीस एक संख्या है जिसमें इकाई अंक कितना है, नौ है, और इसका वर्ग निकालिए तो उन्नीस का वर्ग आप करेंगे तो उन्नीस का वर्ग होगा तीन सौ इकसठ। तो इसमें देखिए वर्ग में इकाई अंक कितना है, एक है। तो इससे एक रिजल्ट सामने निकल के आ रहा है कि अगर किसी संख्या का इकाई अंक एक या नौ हो तो उस संख्या का वर्ग में जो जो वर्ग वर्ग हम निकालेंगे उस संख्या का इकाई अंक भी कितना होता है, एक होता है। तो इससे आप क्या सीखे, इससे आप सीखे कि अगर कोई संख्या है जिसका इकाई अंक एक या नौ है और उस संख्या का अगर हम वर्ग निकालते हैं तो वर्ग का इकाई अंक एक होता है। ये आप सीखे, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट को देखिए, यहाँ पे हम लिखे हैं कि किसी संख्या के इकाई स्थान का अंक दो या आठ होने पर उसकी वर्ग संख्या के इकाई स्थान का अंक चार होगा। ये क्या लिखे हैं इसको समझिए। मान लेते हैं कि एक हम कोई संख्या लेते हैं दो, ठीक है। अब देखिए इस संख्या का इकाई अंक कितना है, दो है। अब इसका वर्ग निकालिए, यानी कि दो गुना दो, तो दो दूनी का चार, यानी कि इस संख्या का वर्ग है चार। तो देखिए इस संख्या का इकाई अंक दो है और जब इसका वर्ग किए तो वर्ग संख्या का इकाई अंक कितना है, चार है। फिर देखिए एक संख्या हम लेते हैं बारह, बारह एक संख्या है जिसमें इकाई अंक कितना है, दो है। फिर इस संख्या का वर्ग निकालिए, बारह गुना बारह, बारह को बारह से गुना करेंगे तो एक सौ चौवालीस होगा। तो वर्ग संख्या का इकाई अंक कितना है, चार है।
अब देखिए एक हम संख्या लेते हैं आठ, ठीक है। अब इस संख्या का वर्ग निकालते हैं कि इस संख्या का वर्ग संख्या कितना होगा, तो अठी अठी चौंसठ। तो देखिए वर्ग संख्या का इकाई अंक कितना है, चार है। फिर एक संख्या लेते हैं अठारह, इसमें भी इकाई अंक आठ है, इसका वर्ग निकालते हैं अठारह गुना अठारह, अठारह में अठारह से गुना करिएगा तो तीन सौ चौबीस होगा। देखिए वर्ग संख्या का इकाई स्थान कितना है, चार है, यानी इकाई अंक चार है। तो इससे हम ये सीखे कि अगर कोई संख्या है जिसका इकाई अंक दो या आठ है तो उस संख्या का अगर हम वर्ग करेंगे तो वर्ग संख्या का जो इकाई अंक होगा वो हमेशा चार होगा। वही यहाँ पे हम लिखे हैं कि किसी संख्या के इकाई स्थान का अंक अगर दो हो या आठ हो तो उस संख्या का अगर हम वर्ग निकालेंगे तो वर्ग संख्या के इकाई स्थान का अंक चार होता है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ। देखिए अगला कॉन्सेप्ट है कि किसी संख्या के इकाई स्थान का अंक तीन या सात होने पर उसकी वर्ग संख्या के इकाई स्थान का अंक नौ होगा, ठीक है। इसको समझिए, जैसे एक हम संख्या लेते हैं तीन, इसका इकाई अंक कितना है, तीन है। अब इसका वर्ग करिए तो तीन गुना तीन कितना होगा, नौ, यानी कि तीन का वर्ग संख्या नौ है और इसका इकाई अंक कितना है, नौ है। तो देखिए नौ लिखे यहाँ पे नौ है। फिर एक संख्या लेते हैं तेरह, इस संख्या का इकाई अंक है तीन, ठीक है, और इसका वर्ग निकालिए तो तेरह का वर्ग संख्या एक सौ उनहत्तर है और इसमें इकाई अंक है नौ, ठीक है, इसमें भी इकाई अंक नौ है। अब देखिए एक संख्या हम लेते हैं सात, जिसका इकाई अंक सात है, इसका वर्ग निकालते हैं तो सात संख्या का वर्ग संख्या उनचास है और इसका इकाई अंक है नौ, ठीक है। एक और संख्या हम लेते हैं सत्रह, देखिए सत्रह में इकाई अंक है सात, इसका वर्ग संख्या निकालिए तो सत्रह गुना सत्रह, सत्रह को सत्रह से गुना करेंगे तो दो सौ नवासी होता है। तो देखिए इस संख्या में इकाई अंक भी नौ है। तो इससे एक निष्कर्ष निकलता है कि अगर किसी संख्या का इकाई अंक तीन या सात हो तो उस संख्या का वर्ग संख्या का इकाई अंक हमेशा नौ होता है, हमेशा नौ होता है, ठीक है। तो इसको पढ़ने से ये हमको फ़ायदा हुआ कि मान लीजिए कि कोई एक संख्या हमको दे दिया है, जैसे दो सौ तेईस दे दिया, ठीक है, और कहेगा कि इसका वर्ग संख्या का इकाई अंक बताइए कितना होगा, तो और इसको गुना भी नहीं करना है, इसका वर्ग संख्या कैसे निकालेंगे, जब दो सौ तेईस को दो सौ तेईस से हम गुना करेंगे और जब गुणनफल इसका आएगा तब वहाँ पे इकाई अंक को हम बताएंगे कितना है, तो हम गुना भी नहीं करेंगे और डायरेक्ट बता देंगे। देखिए कैसे, हम इस संख्या को ध्यान से देखेंगे, इसमें इकाई अंक कितना है, तीन है। तो हम जानते हैं कि अगर किसी संख्या का इकाई अंक तीन है तो उस संख्या का जो वर्ग संख्या होगा उसका इकाई अंक हमेशा नौ होता है। देखिए हमेशा नौ आ रहा था, यानी कि नौ होता है। तो इसको हम गुना भी नहीं करेंगे और डायरेक्ट बता दिए कि इस संख्या का जो वर्ग संख्या होगा उसका इकाई अंक नौ होगा, ठीक है। तो पढ़ इसको पढ़ने से हमको यही फ़ायदा होता है।
अब इस कॉन्सेप्ट को देखिए, इसमें कहता है कि किसी संख्या के इकाई स्थान का अंक चार या छः होने पर उसके वर्ग संख्या के इकाई स्थान का अंक छः होगा। यहाँ देखिए, एक हम संख्या लेते हैं जिसका इकाई अंक चार हो, तो चार ले लेते हैं। चार एक संख्या है, इसका इकाई अंक चार है, ठीक है। तो इसका वर्ग निकालिए तो वर्ग होगा सोलह। तो देखिए इसका वर्ग संख्या का इकाई अंक कितना है, छः है, तो देखिए अपन छः लिखे हैं। फिर एक संख्या लेते हैं चौदह, इसका इकाई अंक कितना है, चार है, इसका वर्ग निकालिए तो चौदह गुना चौदह एक सौ छियानवे। अब देखिए चौदह का वर्ग संख्या तो छियानवे है, तो इसमें इकाई अंक कितना है, छः है, इसमें इकाई अंक भी छः है। अब देखिए एक ऐसी संख्या लेते हैं जिसका इकाई अंक छः है, तो हम छः ले लेते हैं। छः एक संख्या है जिसकी इकाई अंक छः है, इसका वर्ग छः गुना छः, छः छः छत्तीस, तो इस संख्या का वर्ग संख्या का भी इकाई अंक छः है। एक और उदाहरण लेते हैं सोलह, सोलह का वर्ग निकालिए तो सोलह गुना सोलह दो सौ छप्पन। तो देखिए इस संख्या का वर्ग संख्या हम निकाले तो दो सौ छप्पन आया और दो सौ छप्पन का इकाई अंक भी छः है। तो हम देख रहे हैं कि किसी संख्या का इकाई अंक अगर चार या छः हो तो उस संख्या का वर्ग संख्या का इकाई अंक हमेशा छः होता है। देखिए हमेशा छः आ रहा है, ठीक है। तो इससे ये फ़ायदा होगा कि मान लीजिए कि आपको कोई एक संख्या दे दिया है चौबीस, ठीक है, और कहेगा कि इसको गुना भी नहीं करना है, बिना गुना किए इस संख्या का वर्ग संख्या का इकाई अंक बताइए कितना होगा। तो हम देखिए बता देंगे, हम जानते हैं कि किसी संख्या का अगर इकाई अंक चार है तो इसका वर्ग संख्या का इकाई अंक हमेशा छः होता है, तो आंसर हो जाएगा छः, ठीक है। मान लीजिए कि तीन सौ छियासठ दे दिया और कहेगा कि बिना गुना किए इसका वर्ग संख्या का इकाई अंक बताइए, तो हम जानते हैं कि किसी संख्या का अगर इकाई अंक छः हो तो इस संख्या का वर्ग संख्या का इकाई अंक भी हमेशा छः होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा छः। तो इस तरह से हम सवाल को सॉल्व कर लेते हैं अगर ये कॉन्सेप्ट पता है तब, ठीक है। अब इस कॉन्सेप्ट को देखिए, कहता है कि किसी संख्या के इकाई स्थान का अंक पाँच होने पर उसके वर्ग संख्या का इकाई स्थान का अंक पाँच होगा। जैसे देखिए एक हम संख्या लेते हैं पाँच, तो इसका इकाई अंक कितना है, पाँच है, और इसका वर्ग निकालिए तो पाँच गुना पाँच, तो पाँच को पाँच से गुना करेंगे तो पच्चीस होगा। तो देखिए इसका भी देख रहे हैं कि इकाई स्थान का जो अंक है वो पाँच है, ठीक है। फिर एक हम ऐसी संख्या लेते हैं जिसका इकाई अंक पाँच हो, जैसे पंद्रह, पंद्रह एक संख्या है और इसका इकाई स्थान का जो अंक है वो पाँच है, ठीक है। अब इसको वर्ग हम निकालते हैं, देखिए पंद्रह गुना पंद्रह, तो पंद्रह को पंद्रह से गुना करिएगा तो दो सौ पच्चीस होगा। तो देखिए इस संख्या का भी जो इकाई स्थान का अंक है वो पाँच है, ठीक है। तो इससे एक निष्कर्ष निकलता है कि अगर किसी संख्या का इकाई अंक पाँच हो तो उस संख्या का वर्ग संख्या का इकाई स्थान का अंक भी पाँच ही होता है, ठीक है। तो समझ गए। अब इसको देखिए, कहता है कि किसी संख्या के इकाई स्थान का अंक जीरो होने पर उसके वर्ग संख्या के इकाई स्थान का अंक जीरो होता है। समझिए इसको, जैसे मान लीजिए कि हम एक संख्या लेते हैं दस, अब इसका इकाई स्थान का अंक जीरो है, अब इसका वर्ग निकालिए तो दस गुना दस, तो दस में दस से गुना करेंगे तो सौ। तो देखिए इकाई स्थान पे कितना अंक है, जीरो है, ठीक है। तो अगर किसी संख्या का इकाई स्थान का अंक जीरो है और उसका आप वर्ग वर्ग संख्या निकाल रहे हैं तो वर्ग संख्या का इकाई स्थान का अंक भी जीरो होगा, ठीक है।
कुछ भी आप ले सकते हैं। देखिए सौ हम ले लिए तो सौ का वर्ग निकालेंगे तो सौ गुना सौ, तो सौ में सौ से गुना करेंगे तो देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, दस हज़ार हुआ। अब इस संख्या का इकाई स्थान का अंक देखिए कितना है, जीरो है। तो अगर जीरो है तो जीरो ही होगा, अगर पाँच है तो पाँच ही होगा। तो ये सब कंसेप्ट है, ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है।